हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका multi Masala Cooking में। तो आज हम बनाएंगे एकदम रबड़ीदार टेस्टी sevai kheer की recipe. sevai kheer की recipe एक ऐसी recipe है जिसे आप त्यौहार हो या फिर त्यौहार ना भी हो, जब मन चाहा तब बनाकर खा सकते हैं। एकदम सही नाप से रबड़ीदार sevai kheer kaise banate hain आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप एक भारी तले का बर्तन ले लें, गैस की फ्लेम को लो पे रखें, एक चम्मच देसी घी डाल के अच्छे से गर्म होने दें। तो थोड़े से मैंने यहाँ पर मिक्स ड्राई फ्रूट लिए हैं, काजू पिस्ता बादाम, जिन्हें मैंने छोटा-छोटा काट लिया है। तो इनको हम हल्का सा क्रंची होने तक भून लेंगे। तो आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो ज़्यादा नहीं भूनना है हमने इनको, बस दो तीन सेकेंड तक भूनना है। तो ड्राई फ्रूट हमारे अच्छे से भुन गए हैं, तो इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी घी में हम यहाँ पर किशमिश भून लेंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़े से किशमिश लिए। किशमिश को हम बाद में भून रहे हैं क्योंकि किशमिश बहुत जल्दी भुन जाता है। तो एक सेकंड तक हम किशमिश को भी भून लेंगे और तुरंत निकाल लेंगे, नहीं तो ये बहुत जल्दी जल जाते हैं। अब एक चम्मच घी और डाल देंगे और गैस की फ्लेम को लो पे रखेंगे। तो घी जैसे ही हमारा मेल्ट हो जाए तो हम यहाँ पर एक कप डाल देंगे sevai. तो मैंने यहाँ पर एक कप sevai लिया है। इसको डालकर हम लगातार चलाते हुए इसका अच्छे से कलर चेंज होने तक हम इसको भून लेंगे। तीन से चार मिनट तक हमने sevai को लगातार चलाते हुए भूनना है। तो जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाए और ये अच्छे से भुन जाए तभी हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो ध्यान रहे आपने sevai को लो टू मीडियम फ्लेम पर ही लगातार चलाते हुए भूनना है, तेज़ गैस में बिल्कुल भी नहीं भूनना है, नहीं तो ये ऊपर से जल जाएगी, अंदर से कच्ची रह जाएगी और वो टेस्ट नहीं आ पाएगा sevai में। तो बढ़िया से हमारी sevai भुन गई है, तो इसमें हम दूध डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कप sevai ली थी तो एक लीटर दूध डाला है। तो आप यहाँ पर अगर आधा कप sevai लें तो आधा ही लीटर दूध डालें, तो बिल्कुल परफेक्ट नाप से हमारी sevai बनकर तैयार होगी। तो मैंने यहाँ पर दूध को पहले से गर्म कर लिया था, मतलब पहले से उबाल लिया था। अभी भी हमारा दूध गर्म था, तो आप कोशिश कीजिएगा दूध गर्म ही डालें, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है sevai में दूध डालते ही फट जाता है, तो इसलिए दूध को गर्म करके ही डालें, तो दूध के फटने के चांसेस कम रहेंगे। तो अब हम यहाँ पर एक कप से थोड़ा सा कम चीनी डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल रही हूँ, आपको जितना मीठा खाना हो आप उतना डालिएगा। तो लगातार चलाते हुए चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। sevai बनाने के लिए हमने यहाँ पर फुल क्रीम के दूध का यूज़ किया है, तो आप भी sevai बनाने के लिए फुल क्रीम के दूध का ही यूज़ करें। इससे क्या होता है, sevai जो है हमारी एकदम रबड़ीदार और गाढ़ी बनकर तैयार होती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर फ्लेवर के लिए, थोड़े से केसर के धागे डाले मैंने कलर के लिए। तो ये पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डाल दीजिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। तो अच्छे से इन सबको मिला लेंगे। sevai को पकाते हुए मुझे यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गए हैं। तो अभी हमने इसको पाँच मिनट तक और पकाना है। तो बीच-बीच में चलाते हुए हम इसको और पका लेंगे। जब ये गाढ़ी होने लगेगी तब हम यहाँ पर गैस को ऑफ कर देंगे। sevai को हमने एकदम ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, क्योंकि sevai जो है ठंडा होने के बाद भी गाढ़ी हो जाती है।
sewai जो है गर्मा गर्म ही खाई जाती है क्योंकि वो ठंडे होने के बाद बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। और अगर आपकी sevai ज़्यादा गाढ़ी हो जाए ठंडा होने के बाद तो आप उसमें गर्म दूध मिला के वापस से उसकी कंसिस्टेंसी वैसे ही कर सकते हैं। तो हमारी sevai जो है बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार है। तो अब हम इसमें ड्राई फ्रूट डाल देंगे। तो ये सभी ड्राई फ्रूट मैं इसमें डाल देती हूँ और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो ड्राई फ्रूट डालने के बाद आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें। अब हमें इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो गैस की फ्लेम को आप ऑफ़ कर दें और sevai को हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। तो ये लीजिए हमारी एकदम रबड़ीदार टेस्टी sevai kheer बनकर तैयार है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की recipe ज़रूर से पसंद आई होगी और recipe पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा और recipe को ट्राई ज़रूर से कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिख के बताइएगा कि आपको मेरी recipe कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन के बटन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा। तो मैं मिलती हूँ अपनी अगली एक और नई recipe में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।